अपने संसेद्य शेत्र वारनशी के लोगों से गुर्वार को पिया मोधी ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी बात की एंजियो और वारनसी शेत्र के प्रतिनेग्यों से बात करते हुए पियमोदी ने कभीरदास का एक दोहा दोहराते हुए कहा कि कभीरदास जी ने कहा है सेव का फल मांगे नहीं सेव करे दिन रात अर्थात सेवा करने वाला सेवा का फल नहीं मांगता दिन रत निस्वार्थ भाव से सेवा करता है और दूसरों के निस्वार्थ सेवा के हमारे यहीं संसकार है जो इस मुश्किल समय में काम आ रही है पियमोदे ने इस दोहे के जरीए कोरोना काल में परिशान लोगों की मदद के लिए केंदर सरकार के द्वारा उठाये गए कदम के बारे में भी बताया साथियों हम तो काशी वासी है और कबिरदास जी ने कहा है कबिरदास जी ने कहा है सेवक फल मांगे नहीं सेव करे दिन रात सेवा करने वाला सेवा का फल नहीं मांगता है दिन रात निश्वार्थ भाव से सेवा करता है दूसरों की निश्वार्थ सेवा के हमारे यही संसकार है जो इस मुश्किल समय में देश वास्यों के काम आ रहे है इसी भावना के साथ केंदर सरकार ने भी निरंतर प्रयास किया है कि कुरोना काल के इस समय में सामान ने जन की पीड़ा को साजा किया जाए उसको कम करने के लिए लगातार कोशिश की जाए गरीब को राशन मिले उसकी जेब में कुछ रुपिय रहे उसके पास रोजगार हो और वो अपने काम के लिए रण ले सके इन सभी बातों पर ध्यान दिया है साथियों आज भारत में असी करोड से जादा लोगों को यहां करा बहुत बड़ा है असी करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन दिया जा रहा है इसका बहुत बड़ा लाब मनारस के भी गरीबों को स्रमीकों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं कि भारत अमेरिका से भी दो गुनी आबादी से यहने अमेरिका की जो टोटल जनसंग है उससे डबल लोगों को एक पैसा लिए बिना उनका भरन पोशन कर रहा है और अब तो इस योजना को नवंबर अंत तक यानि दिपावली और छटपुजा यानि तीस नवंबर तक इसको बढ़ा दिया गया है हमारी कोशिच यही है कि किसी गरीब को त्योहारों के समय में खाने पिने की कमी ना हो खाने के साथ साथ लोगडाउन के कारण गरीब को खाना पकाने के लिए इंधन की दिकत ना हो इसके लिए उजवला योजना के लाभार्थियों को पिछले तीन महेने से मुप्त गैस सिलिंडर दिया जा रहा है साथियों गरीबों के जनदन खाते में हजारों करोर रुपे जबा करा रहा हो या फिर गरीबों के स्रमीकों के रोजगार की चिंता छोटे उद्योगों को रहेडी ठेला लागाने वालों को आसान रण अपलब्त करा ना हो या खेती प्रशुपालन बचली पानन और दुसरे कामों के लिए अईतियासिक फैंस ले और सरकार ने लगातार काम किया है कुछ दिन पहले ही बीस हजार करोर रुपे की मत्स संपदा योजना को भी मंजुरी दी गई है इसका लाब भी इस खेत्र के मचली पालकों को होगा इसके अलाबा यहाँ यूपी में कुछ दिन पहले ही रोजगार और स्वरोजगार के लिए एक और विशेस अभ्यान चलाया गया है इसके तहित हमारे जो हस्तसिल्पी है बुनकर है दूसरे कारिकर है या फिर दूसरे राज्यों से जो भी स्रविक साथी गाव लोटे है ऐसे लाखों कामगारों के लिए रोजगार की व्यवस्ता की गई